आज मैं आप लोग साथ में शेयर करूँगी घर पर ही घी बनाने का इतना आसान तरीका। ये 10 से 12 दिन की मलाई को मैंने इकट्ठा कर रखा है। मेरे पास में हैंड ब्लेंडर है, जिसकी मदद से मैं इसको चला रही हूँ। अगर आपके पास में ब्लेंडर नहीं है तो आप मिक्सी में कर सकते हैं, या फिर जो हमारे पास में रई होती है ना, वो जो जिससे हम मथनी जिसको बोलते हैं, उससे कर सकते हैं। आपको इस तरीके से ब्लेंड करते रहना करते रहना जब तक कि इसमें से मट्ठा और घी अलग ना छन जाए, मतलब हमारा जो है मक्खन निकल के ना आ जाए। और जब आपके ब्लेंडर अगर इसमें जाम होने लगे तो आपको गर्म पानी इसमें डालते रहना है साथ के साथ में, और इस तरीके से धीरे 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 इसको चलाते रहना है। आप जब इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो देखेंगे कि इसमें बहुत अच्छे से लम्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब थक्का थक्का करके इसमें निकलने लगेगा, जो हमारा मक्खन है वो निकल के आ जाएगा और पानी बिल्कुल अलग छूट जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरीके से इसमें मक्खन निकल चुका है अभी साइड में और पानी इसने छोड़ दिया है। इसके बाद में हम इसी तरीके से थोड़ा सा और अच्छे से चलाएंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है घी बनाने की। आप डेली मलाई इकट्ठा कीजिए और इसको अपने घर में शुद्ध desi ghee आप निकाल सकते हैं। इसके बाद में आपको ये जो मट्ठा निकला है, प्लेट लगा के या किसी भी छन्नी की मदद से उसे हम निकाल देंगे, मतलब पानी को इस मक्खन से अलग कर देंगे, क्योंकि ये वेस्ट होता है, ये जो अलग से थोड़ा बहुत पानी जम जाता है वो रह जाता है, तो इसको हम अलग से बिल्कुल निकाल देंगे। अब पानी को हम अलग कर देंगे और इस मक्खन को हम कढ़ाई में सीधा रख देंगे, डायरेक्ट मतलब कढ़ाई गैस पर रख के इसको मक्खन को उसमें डाल देंगे और ये फिर धीरे धीरे इसमें से इस तरीके से हल्का सा चा चलाना चाहिए तो चला सकते हैं, वरना ऐसे ही आप, अगर आप कम आंच पर छोड़ देंगे तब भी ये होता रहेगा। मतलब मीडियम फ्लेम में इसको बनाएं अच्छे से, फिर ये इस तरीके से होता रहेगा, इसमें से घी अलग हो जाएगा। बहुत ही मतलब ये पिघलते पिघलते एकदम घी बन के तैयार आ जाएगा। इसमें से अब कोई वेस्टेज नहीं निकलेगा, ये प्योर आपका घी तैयार हो चुका है। इस तरीके से देखिए उबलता रहेगा बहुत अच्छे से। जब बिल्कुल घी प्रॉपर बन जाए फिर आप इस तरीके से ठंडा होने के बाद में छान ले छान सकते हैं उसको, और ये आपका घी तैयार।